डियर स्टूडेंट्स, आज का एक नया एपिसोड एक नए रूप में आप सबों के बीच आ चुका है। आज का ये पूरा एपिसोड बेस्ड है current afeyars में। तो आज 30 questions current affairs के हम लोग देखेंगे और सेल्फ इवेल्युएशन के लिए ये एक बड़ा ही इंपॉर्टेंट एपिसोड होगा। हमारा मानना है कि 20 प्लस अगर आप करते हैं तो आपकी तैयारी बहुत अच्छी है, 25 प्लस करते हैं तो डेफिनेटली आपको सोचना नहीं है, लेकिन अगर आप 15 से 20 करते हैं तो फिर आपको रिवीजन की ज़रूरत है। current afeyars कम से कम पिछले 4 महीने के हमें बहुत अच्छे से करने हैं, जबकि टोटल ऑल टुगेदर 6 महीने पीछे के current afeyars कर लेना सेफ होता है। आज के इस 30 क्वेश्चंस में 2 क्वेश्चंस ऐसे हैं जिसके आंसर्स फिफ्थ ऑप्शन है, यानी ई आंसर है। तो आप इसे बनाते वक्त ध्यान में रखेंगे कि पांचवें ऑप्शन वाला 2 क्वेश्चंस आपको इसमें मिलेगा। आइए, लेकिन आगे बढ़ने से पहले एक इंफॉर्मेशन कि 10 टॉपिक्स वाला जो एपिसोड है वो कल आएगा। आप जब तक रिवीजन कर लें और बाकी टॉपिक्स को अच्छे से पढ़ें, कल इस पर हम लोग बहुत अच्छे से 10 टॉपिक्स करेंगे। चलिए आज के इस 30 क्वेश्चंस को करते हैं। पहला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय महिला आयोग की नई अध्यक्षा चेयरपर्सन अपॉइंट हो गई हैं। National commission for women new chairperson कौन अपॉइंट हुई हैं? ए बी सी डी या फिर ई। बहुत इंपॉर्टेंट ऑर्गेनाइजेशन है। इसके चेयरपर्सन का जब भी बदलाव होता है तो ये exam में एक hot केक बन जाता है। तो इसका आंसर हो जाएगा रेखा शर्मा। दरअसल ललिता कुमार मंगलम अब तक इसकी चेयरपर्सन थी, अब वो रिटायरमेंट के बाद रेखा शर्मा हरियाणा की हैं, ये आ गई हैं। आप जानते होंगे कि राष्ट्रीय महिला आयोग की स्थापना उन्नीस सौ बिरानवे में 1992 में हुई थी और पहली चेयरपर्सन जयंती पटनायक थी। आज का दूसरा क्वेश्चन, आधार कार्ड के सत्यापन के लिए, प्रूफ के लिए अब हाल ही में इसमें एक नए फीचर को जोड़ा गया है। यह नया फीचर कौन सा है? क्या इसमें अब अनिवार्य कर दिया गया है? ए बी सी डी या फिर ई? बहुत इंपॉर्टेंट। तो इसका आंसर हो जाएगा बी, चेहरे की पहचान यानी फेशियल स्कैन अब आपका ऑन द स्पॉट होगा, फोटोग्राफी होगी। अभी तक आपका फिंगरप्रिंट्स और आंखों का स्कैन लिया जाता था, अब चेहरे की पहचान के लिए फेशियल स्कैन आपका किया जाएगा। 25 अगस्त से यह अनिवार्य कर दिया गया है। आज का तीसरा क्वेश्चन, छठे अंतर्राष्ट्रीय बौद्ध सम्मेलन 2018 का आयोजन हाल ही में पिछले महीने 23 अगस्त को कहां किया गया? ये बहुत इंपॉर्टेंट।
तो इसका आंसर हो जाएगा नई दिल्ली। आप ध्यान रखेंगे कि एक इंटरनेशनल बुद्धिस्ट कॉन्फ्रेंस अप्रैल में लुम्बिनी में हुआ है इसी साल, लेकिन ये छठा international India international Buddhist conference है जो पर्यटन मंत्रालय हर दो साल पे आयोजित कराता है। इसमें bihar, उत्तर प्रदेश और महाराष्ट्र पार्टनर स्टेट थे और विदेशी देश में जापान इसमें पार्टनर कंट्री था, ये ध्यान रखेंगे। तो इसका आंसर हो जाएगा नई दिल्ली, जो 23 अगस्त 2018 को आयोजित हुआ। भारत की तरफ से राष्ट्रपति हमारे गए गए उन्होंने उद्घाटन किया था इसका। तो ये ध्यान रखेंगे, महाराष्ट्र में सबसे अधिक बुद्धिस्ट रहते हैं, भारत में सबसे अधिक बौद्ध महाराष्ट्र में, में रहते हैं। आज का चौथा क्वेश्चन, जुलाई 2018 में नर्सरी से आठवीं तक के छात्रों के लिए खुशी पाठ्यक्रम यानी हैप्पीनेस करिकुलम किसने लॉन्च किया है? इंटरेस्टिंग है, ए बी सी डी या फिर ए, खुशी पाठ्यक्रम। तो इसका आंसर हो जाएगा दिल्ली सरकार। केजरीवाल सरकार ने इस खुशी पाठ्यक्रम को लॉन्च किया है नर्सरी से आठवीं तक के क्लास में, जिसमें 45 मिनट का एक लीजर पीरियड होगा, जिसमें मोरल वैल्यूज और कुछ एक्सरसाइजेज कराए जाएंगे, मेंटल एक्सरसाइज, इस तरह का हैप्पीनेस क्रिएट करने के लिए मोरल वैल्यूज वगैरह बताया जाएगा। तो ये आप ध्यान में रखेंगे, दिल्ली सरकार। पांचवा क्वेश्चन, अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन यानी इंटरनेशनल लेबर लेबर ऑर्गेनाइजेशन द्वारा जारी भारत मजदूरी रिपोर्ट यानी इंडिया वेज रिपोर्ट 2018 के अनुसार आर्थिक सुधारों के बाद पिछले दो दशकों में औसत मजदूरी क्या हो गई है? पिछले दो दशक में भारत की जो औसत मजदूरी है ये क्या हो गई है? ए बी सी डी सोच लें। तो इसका आंसर हो जाएगा बी, दोगुनी हो गई है, क्योंकि काफी इसमें मजदूरी में बढ़ोतरी हुई है। ये आप ध्यान रखेंगे कि ये अब दोगुनी आईएलओ की रिपोर्ट है। आज का छठा क्वेश्चन, सुलभ इंटरनेशनल द्वारा विश्व की सबसे सस्ती चीपेस्ट स्वच्छ पेयजल परियोजना ड्रिंकिंग वाटर प्रोजेक्ट सुलभ जल की स्थापना कहां की गई है? सिर्फ 50 पैसे में पर लीटर आपको पानी मिलेगा। चीपेस्ट प्रोजेक्ट कहां शुरू किया गया, उद्घाटन किया गया? ए बी सी डी या फिर ई। तो इसका आंसर हो जाएगा दरभंगा। आप जानते होंगे कि सुलभ इंटरनेशनल की स्थापना बिंदेश्वरी पाठक ने 1970 के दशक में की थी। ये bihar बेस्ड ऑर्गेनाइजेशन है और इसने चीपेस्ट प्रोजेक्ट सुलभ जल शुरू किया है दरभंगा में। सातवां क्वेश्चन, केंद्र सरकार द्वारा जारी सौ रुपये के नए नोट का साइज क्या है? हंड्रेड रुपीज का नया नोट जारी हुआ है, बैगनी कलर का, वॉयलेट कलर का।
ए बी सी डी या फिर ई। तो इसका आंसर हो जाएगा सी, छियासठ एक सौ बयालीस एम एम का ये साइज है, बैंगनी कलर का है, इसके पीछे रानी की बाव का चित्र है। आज का आठवां क्वेश्चन, नौवें FIFA under nine under twenty बीस साल से कम उम्र की महिलाओं का विश्व कप 2018 में कहां आयोजित किया गया? विश्व कप है तो इसे आपको जानना चाहिए, वर्ल्ड कप फुटबॉल विमेन, इसमें विजेता टीम कौन सी है आपको यह बताना है, विनर टीम। तो इसका आंसर हो जाएगा जापान। इंटरेस्टिंगली और चौंकाने वाला ये परिणाम रहा जिसमें जापान की महिलाओं ने स्पेन को हराकर ये वर्ल्ड चैंपियनशिप जीता है। आज का अगला क्वेश्चन, विश्व का सबसे लंबा कांच का पुल यानी आपको शीशे का ये पुल सबसे लंबा कहां खोला गया है जनता के लिए? ग्लास ब्रिज। तो इसका आंसर हो जाएगा ए, चाइना। आज का ये दरअसल चार मीटर चौड़ा और चार सौ अट्ठासी मीटर लंबा है, है हैवेई प्रांत में ये खोला गया है। आज का दसवां क्वेश्चन, भगोड़ा आर्थिक अपराध अधिनियम 2018 के अंतर्गत कितने रुपये से अधिक की राशि को लेकर भागने वाले को आर्थिक भगोड़ा घोषित किया जाएगा? ये दरअसल एक्ट आया है, पास हो गया है, जिसमें अब इतने से अधिक का गबन करने वाले को आर्थिक भगोड़ा घोषित किया जाएगा। क्या है इसमें आंसर? तो इसका आंसर हो जाएगा 100 करोड़। अगर 100 करोड़ से ऊपर का गबन है तो और विदेश भाग जाता है तो फिर इसे आर्थिक भगोड़ा घोषित किया जाएगा। आज का ग्यारहवां क्वेश्चन, प्रधानमंत्री के चीफ इकोनॉमिक एडवाइजर कौन है? प्रधान मुख्य आर्थिक सलाहकार, ए बी सी डी या फिर ई। तो इसका आंसर हो जाएगा ई, पांचवां ऑप्शन। आप जानते होंगे कि इससे पहले सुब्रमण्यम साहब जो आर्थिक सलाहकार थे उन्होंने रिजाइन कर दिया और अभी ये पोस्ट खाली है, तो ये इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट अभी अपॉइंटमेंट होगा चूंकि ये खबरों में है रिटायरमेंट के बाद। आज का बारहवां क्वेश्चन, संयुक्त राष्ट्र संघ द्वारा वर्ष 2018 किस रूप में मनाने की घोषणा की गई है? एकदम BPSC टाइप क्वेश्चन। 2018 यूएनओ किस रूप में मना रहा है? हर साल यूएनओ एक, एक खास विषय को मना को थीम के रूप में रखता है। अंतर्राष्ट्रीय मृदा, चावल, युवा या फिर मोटे अनाज का वर्ष, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर हो जाएगा डी, इंटरनेशनल मिलेट्स वर्क वर्ष ईयर, यानी मोटे अनाजों का, ज्वार बाजरा जैसे मोटे अनाजों का वर्ष, यानी इसके उत्पादन पर वर्ल्ड वाइड ध्यान दिया जाएगा। आ, आप जान लें ये भी कि साथ में कि 2019 का अगला वर्ष जो है उसे देशी भाषा के लिए अंतरराष्ट्रीय वर्ष घोषित किया गया, देशी भाषा के विकास के लिए।
इंडिजिनस लैंग्वेज के लिए 2019। तेरहवां क्वेश्चन, गूगल ने भारतीय भाषाओं को बढ़ावा देने के लिए किस प्रोजेक्ट को लॉन्च किया है? बहुत इंपॉर्टेंट, गूगल ने लॉन्च किया ये। उसका कहना है कि भारतीय भाषाओं पे काम नहीं हुआ है नेट पे। तो इसका आंसर हो जाएगा प्रोजेक्ट नवलेख। इसे जो भारत की देसी भाषाएं हैं अलग-अलग, उसे अब इंटरनेट पे बढ़ावा दिया जाएगा, इसी का ये प्रोजेक्ट नवलेख शुरू किया गया है। चौदहवां क्वेश्चन, चौथा बिम्स्टेक सम्मेलन 2018 कहाँ आयोजित हुआ? BIMSTEC conference, fourth, A B C D या फिर ई। तो इसका आंसर हो जाएगा काठमांडू। आप जानते होंगे कि बिम्स्टेक मतलब बंगाल की खाड़ी के तटीय देशों का यह संगठन है जिसमें सात देश हैं। इसका फुल फॉर्म है Bay of Bengal Initiative for Multi Sectoral Technological and Economic Conference. पंद्रहवां क्वेश्चन, उन्नीस सौ सत्तानवे में बैंकॉक में इसकी स्थापना हुई थी। पंद्रहवां क्वेश्चन, किस देश ने कुत्ता और बिल्ली के मांस व्यापार पर रोक लगाने के लिए कानून पास किया है? डॉग एंड कैट्स फ्लैश पे, मीट पे। तो इसका आंसर हो जाएगा अमेरिका। कुत्ते बिल्ली के मांस पर रोक लगा दिया गया है। कई सारे देश हैं जहां कुत्ते और बिल्ली का मांस खाया जाता है। सोलहवां क्वेश्चन, युद्धाभ्यास भारत और अमेरिका के बीच युद्धाभ्यास 2018 सैनिक जो एक्सरसाइज है, मिलिट्री एक्सरसाइज, ये कहां संपन्न हुआ है? इसका नाम ही है युद्धाभ्यास 2018, जो भारत और अमेरिका के बीच हर साल होता है। तो इसका आंसर हो जाएगा चौबटिया, उत्तराखंड। हर साल एक साल अमेरिका और एक साल भारत में आयोजित होता है। इस साल ये भारत में आयोजित हो रहा है। बहुत इंपॉर्टेंट है, ये एक डेफिनेट क्वेश्चन है, आप ध्यान रखेंगे। कई बार स्थान पूछ देता है तो चौबटिया आप ध्यान रखेंगे। सत्रहवां क्वेश्चन, चुनाव आयोग की घोषणा के अनुसार चुनाव में अब नोट, किस चुनाव में नोटा का प्रयोग नहीं किया जाएगा, यानी नन ऑफ द एबव। अब इसका प्रयोग प्रोहिबिट कर दिया गया है, अब इसका प्रयोग नहीं किया जाएगा। तो इसका आंसर हो जाएगा राज्यसभा और विधान परिषद, यानी जहां इनडायरेक्ट चुनाव होते हैं, अप्रत्यक्ष चुनाव, वहां पर नोटा यानी नन ऑफ द एबव, किसी इनमें से कोई नहीं का एक ऑप्शन होता है, हम किसी को नहीं चुनेंगे, तो इसे नोटा कहा जाता है। इसे अब हटा दिया गया है। इनडायरेक्ट चुनाव जहां होती है, जहां जनता सीधे नहीं चुनती है, राज्यसभा और विधान परिषद। अठारहवां क्वेश्चन, केंद्र सरकार के विरुद्ध हाल ही में आए अविश्वास प्रस्ताव यानी नो कॉन्फिडेंस मोशन का रिजल्ट क्या था? बहुत इंपॉर्टेंट।
केंद्र सरकार को पहली बार नो कॉन्फिडेंस मोशन यानी अविश्वास प्रस्ताव फेस करना पड़ा, तो इसका रिजल्ट किस रूप में आया? BPSC का टाइप क्वेश्चन। तो इसका आंसर हो जाएगा 325 126। 325 सरकार के समर्थन में, 126 विरोध में आए, यानी अविश्वास प्रस्ताव गिर गया, सरकार बच गई। दरअसल सरकार के को गिराने के लिए उसके जब उसे पता चलता है कि सरकार कमजोर है तो विपक्ष ये नो कॉन्फिडेंस मोशन लाता है, जिसके लिए 50 एमपी का समर्थन जरूरी है और तब इसे लोकसभा अध्यक्ष के पास प्रस्तुत किया जाता है। लोकसभा अध्यक्ष इस कॉन्फिडेंस मोशन को सदन में रखते हैं। सबसे पहला अविश्वास प्रस्ताव उन्नीस में जवाहरलाल नेहरू के विरुद्ध आया था, लेकिन सरकार तब बच गई थी। हालांकि 1978 में मोरारजी देसाई के विरुद्ध आया विश्वास अविश्वास प्रस्ताव पास हो गया था और पहली सरकार थी जो अविश्वास प्रस्ताव पर गिर गई थी। आज का अगला क्वेश्चन, हाल ही में हेलसिंकी 2018 काफी चर्चा में रहा है, इसका क्या कारण है? हेलसिंकी 2018, ए बी सी डी या फिर ई? पढ़ लें, टाइम ले लें, ये क्वेश्चन थोड़ा लंबा है। तो इसका आंसर हो जाएगा अमेरिका और रूस के राष्ट्रपतियों का शिखर सम्मेलन। दरअसल दोनों के देशों के बीच काफी तनाव चल रहा था और इस बीच हेलसिंकी में ये सम्मेलन आयोजित हुआ, फिनलैंड की राजधानी हेलसिंकी में, तो ये खबरों में है। बीसवां क्वेश्चन, पाकिस्तान के चुनाव में जीत के बाद इमरान खान पाकिस्तान के कईवें प्रधानमंत्री बने हैं? ए बी सी डी या फिर ई, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर हो जाएगा बाईसवें प्रधानमंत्री, ट्वेंटी सेकंड पीएम। इनकी पार्टी का नाम है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और पाकिस्तान की संसद को नेशनल असेंबली कहते हैं। इक्कीसवां क्वेश्चन, ऑस्ट्रेलिया के ग्लेन मैकग्रा के रिकॉर्ड के पीछे छोड़ते हुए टेस्ट क्रिकेट में सबसे अधिक विकेट लेने वाले तेज गेंदबाज फास्ट बॉलर कौन बन गए हैं? यहां पर जो चॉइस है आपको इसमें से एक बताना है या फिर इनमें से कोई नहीं। ये आप ध्यान रखें, यहां पर स्पिनर की बात नहीं हो रही है, फास्ट बॉलर। स्पिनर में मुथैया मुरलीधरन वर्ल्ड में सबसे ज्यादा टेस्ट विकेट टेकर है, लेकिन यहां पर बात हो रही है तेज गेंदबाज की। अब वर्ल्ड के सबसे ज्यादा विकेट लेने वाले तेज गेंदबाज कौन है? मैकग्रा को पीछे छोड़ा इन्होंने। तो इसका आंसर है जेम्स एंडरसन। इंग्लैंड के जेम्स एंडरसन ने अभी हाल ही में भारत इन के साथ सीरीज खेलते हुए यह उपलब्धि हासिल की। आज का बाईसवां क्वेश्चन, केंद्र सरकार ने हाल ही में कितनी फिक्स डोज कॉम्बिनेशन वाली दवाओं पर प्रतिबंध लगा दिया गया है? ये थोड़ा सा नया टॉपिक है, काफ़ी लोग इसे नहीं समझ रहे होंगे। फिक्स डोज कॉम्बिनेशन क्या है? दो या दो से अधिक दवाओं को मिलाकर एक डोज, एक टैबलेट जब बनाया जाता है तो इसे फिक्स डोज कहते हैं। यानी कई सारे जो रोग है, मर्द है, उसके लिए एक ही दवा, तो इसे फिक्स डोज कॉम्बिनेशन या कॉम्बिनेशन मेडिसिन कहते हैं। अब इस पर प्रतिबंध लगा दिया गया चूंकि इसके हानिकारक परिणाम सामने आ रहे थे। इनकी संख्या कितनी है? तो इसका आंसर है 328। 328 ऐसे कॉम्बिनेशन ड्रग को आप प्रतिबंधित कर दिया गया है, यानी दो या दो से अधिक दवाओं को मिलाकर एक ही दवा बना देना। अब सेरिडॉन आपको मार्केट में नहीं मिलेगा, जो सर दर्द, बुखार और न जाने कितने तरह के मर्द में एक ही साथ काम आने वाली दवा है। तेईसवां क्वेश्चन, विश्व का सबसे बड़ा युद्धाभ्यास जो हाल ही में संपन्न हुआ उसका नाम आपको बताना है। 2018 का सबसे विशाल military exercise, largest, A B C D या फिर ई। तो इसका आंसर हो जाएगा वोस्टॉक 2018। रूस में, रूस, चाइना और मंगोलिया के बीच यह वर्ल्ड का सबसे बड़ा युद्धाभ्यास आयोजित हुआ अभी हाल ही में। आज का चौबीसवां क्वेश्चन, अगस्त 2018 में रेलवे में वैज्ञानिक और तकनीकी सहयोग के लिए किस देश के साथ भारत ने एमओयू साइन किया है? मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग, किस देश के साथ? रेलवे में टेक्निकल और साइंटिफिक सपोर्ट के लिए। तो इसका आंसर हो जाएगा सी, दक्षिण कोरिया। इसमें अनुसंधान यानी रिसर्च एंड डिजाइन पर इसमें दक्षिण कोरिया भारत को अपना सहयोग देगा। आज का पच्चीसवां क्वेश्चन, हाल ही में संपन्न हुए विश्व हिंदी सम्मेलन का थीम क्या था, यानी कि इसका मुद्दा क्या था, जो मेन थीम, हर कॉन्फ्रेंस या बड़ी घटना का एक थीम होता है, उद्देश्य होता है। तो आपको बताना कि पच्चीसवें क्वेश्चन में हाल ही में ये सम हिंदी विश्व हिंदी सम्मेलन हुआ है, इसका थीम क्या था? ग्यारहवां ये सम्मेलन आयोजित हुआ है। ए बी सी डी या फिर ई। तो इसका आंसर हो जाएगा हिंदी जगत और भारतीय संस्कृति। आप जानते होंगे कि 18 अगस्त 2018 को मॉरिशस की राजधानी पोर्ट लुइस में यह ग्यारहवां विश्व हिंदी सम्मेलन आयोजित हुआ था। पहला विश्व हिंदी सम्मेलन 1975 में नागपुर में आयोजित हुआ था। 14 सितंबर को हर साल राष्ट्रीय हिंदी दिवस मनाया जाता है, जबकि 10 जनवरी को विश्व हिंदी दिवस। आज का 26वां क्वेश्चन, मुस्लिम महिलाओं के लिए देश का पहला शरिया कोर्ट कहां खोला गया है? बहुत इंपॉर्टेंट, मुस्लिम महिलाओं से संबंधित देश का पहला शरिया कोर्ट। तो इसका आंसर हो जाएगा कानपुर। यानी दहेज, उत्पीड़न या हत्या से संबंधित अगर महिलाओं के जो मामले हैं, ये अब यहाँ पर रिलीजियस बेस्ड पे मुस्लिम महिलाओं से संबंधित मुस्लिम जो शरिया कानून है उसके अधीन इसे हल किया जाएगा। आज का सत्ताईसवां क्वेश्चन, इसे महिला दारुल दारुल कज़ा कहा जाएगा। सत्ताईसवां क्वेश्चन, डब्ल्यू एच ओ के world no tobacco day award 2017 के लिए किसे चुना गया है?
डब्ल्यू एच ओ हर साल धूम्रपान पर काम करने वाले संस्था या किसी व्यक्ति को यह अवार्ड देती है। तो इसका आंसर हो जाएगा एस के अरोड़ा। दिल्ली में स्वास्थ्य विभाग के ये डॉक्टर हैं जिन्होंने टोबैको, एंटी टोबैको पर काफ़ी काम किया है, इसलिए डब्ल्यू एच ओ ये अवार्ड इन्हें देगी। आप जानते होंगे कि 31 मई को हर साल नो टोबैको डे मनाया जाता है, 31 मई को। आज का 28वां क्वेश्चन, चौथा इंटरनेशनल अंतर्राष्ट्रीय आयुर्वेद कांग्रेस कहाँ आयोजित किया गया हाल ही में? इंटरनेशनल आयुर्वेद कांग्रेस, तो इसका आंसर हो जाएगा नीदरलैंड, लीडेन। लीडेन, आप लीडेन भी आप ध्यान रखेंगे, कई बार शहर का नाम दे देता है। लीडेन नीदरलैंड में यह आयोजित किया गया है। इसमें यूरोप में आयुर्वेद को बढ़ावा देने के लिए इस तरह के सम्मेलन आयोजित किए जाते हैं। आज का 29वां क्वेश्चन, ग्लोबल लिवेबिलिटी इंडेक्स 2018 में सबसे टॉप पे कौन सा देश है? यानी रहने के लायक सबसे बेहतर, सबसे अच्छा शहर कौन सा घोषित किया गया है? इसे ब्रिटिश इकोनॉमिस्ट इंटेलिजेंस यूनिट जारी करती है हर साल, ए बी सी डी या फिर ए। तो इसका आंसर हो जाएगा वियना। ऑस्ट्रिया की राजधानी वियना को रहने के लिए सबसे बेस्ट शहर घोषित किया गया है, जबकि पिछले साल मेलबोर्न था। इस साल भी मेलबोर्न सेकंड पोजीशन पे है, जबकि थर्ड पोजीशन पे जापान का शहर ओसाका है। इंडिया का शहर न्यू दिल्ली 112वें पोजीशन पे और मुंबई 117वें पोजीशन पे है। ये आप ध्यान रखेंगे कि ये ब्रिटिश संस्था इकोनॉमिस्ट जारी करती है। आज का 30वां और अंतिम क्वेश्चन, हाल ही में संपन्न हुए एशियाई खेलों का शुभंकर यानी मैस्कट क्या था? सोच लें अच्छे से, मैस्कट। तो इसका आंसर हो जाएगा ई ऑप्शन, पांचवा ऑप्शन। दरअसल आतुंग, काका और भिन्न भिन्न तीनों ही इस बार के एशियाड के शुभंकर थे, तो आपको इसे ध्यान में रखना चाहिए। आज के इस 30 क्वेश्चंस को यहीं पर रोकेंगे। आपको इस चार्ट पे पूरे डिटेल्स रखने चाहिए, कौन से टॉप 3 देश हैं और भारत का क्या पोजीशन रहा है। नेक्स्ट जो टॉपिक होगा वो 10 टॉपिक्स होगा, बहुत जल्द कल early in the morning, hopefully कल दिन में किसी समय तक आपको अपलोड करने का प्रयास किया जाएगा। यहीं पर आपसे इजाज़त लेंगे। आप काउंट कर लें कि आपने कितने स्कोर्स किए हैं। अपना ध्यान रखें, मुझे इजाज़त दें, टेक केयर।